दिलिव भधारिया जी स्वागत है आपका हालो हाँ मदम नमस्के जी नमसकार दिलिव जी आपका सवाल क्या है मेरा सवाल है मेरा दन टैम पे रात की रात में टहला ही हो तो गबराट होती है गैज बनती है, आपके उम्र क्या है? 33 साल जब भी खाना खाया करें, दो चम्मच सौफ खा लिया करें ये घरेलो इलाज बहुत आसान है, अगर आप करना चाहें तो पहले सब लोग खाने के बाद सौफ खाते थे आप भी ये शुरू करके देख सकते हैं अच्छा अपने, जो खाना बनाता हैं आपके घर में उनसे कईए मेरी तरफ से कि बहुत दिन हो गए, एतनी सी अद्रक और इतना सा लहसन यूज़ करते इतने सारे खाने में, तो दीखिए, इतनी अद्रक और इतना लहसन और इतना ही धनियां यूज़ करें पूरे परिवार की खाने में तो ये बगएर दवा के भी सिर्फ खाने का तरीका बनाने के तरीके से भी आपको फायदा हो सकता है जैपुर से हैं सुनील गुपता जी स्वागत है आपका जी मेरको पिछले 20 साल से रहती है उस ऐचिदी का पता हैसे चलता है कि मेरे तारे शरीम में दर्ध होता है और जब सुब्य सुब आपकी उम्र क्या है? चालिस साल. पानी खटा आता है तो बदहजमी है. अगर खटा-खटा मुं में किसी को भी पानी आ जा तो समझे जिए बदहजमी है. तो दुखिए घरेलू इलाज में अभी बता रहा था किसी को कि सौफ खाया करें हर खाने के बाद दो चमच और जो घर में खाना बनता है उसमें अद्रक लहसन इतना इतना डालें. अक्सर महिला इतना सा डालती है तो भी बहुत हाजब बढ़ जाता है आदमी का हाजमा दूस्त हो जाता है. यह तो अच्छे इलाज है, आज से ही आप करके देख सकते हैं. और नहीं तो आप नमक जैतून आता ह प्रोग्राम असली और दो चुटकी या एक चुटकी हर खाने से पहले एक गिलास पानी में एक चुटकी या दो चुटकी देखिए चुटकी कहता हूं मैं इसे जितना भी आए एक गिलास पानी मिला कर खाने से पहले पी लिया करें आदा गंटा यह भी आपको इस रोग मे अगर से हैं राकेश जी स्वागत हैं आपका हालो राकेश जी शायद आपकी कॉल दिसकनेक्ट हो गई है आप फिर से कॉल ट्राइज जरूर कीजेगा लगता है फिर से आपकी कॉल कनेक्ट हो गई है जी बोलिए नमस्कार जी नमस्कार जी जाहिन सार बताइए पूछिए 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 पैरोमत दरत देता है आपकी मिसिस के ठीके जी शर्मा साब आपकी आवाज मुझ तक आ गई अब आप जवाब सुन लीजे देखिए जिनके भी पैरों में दर्द हो गुटनों में दर्द हो, टांगों में दर्द हो, कमर में दर्द हो उनके घर में कुर्सी वाला शोचाले अनिवारिये हैं नहीं है तो लगवाने तो बहुत फाइदा होता है और एक गौन जिसको मैं बार बार बोलता हूँ और बहुत लोगों ने इसका फाइदा उठाया अब वो गवान का नाम है गवान सियाह सियाह यानी काला ये काला गवान असली लेना आपकी जिम्मेदारी है क्योंकि नकली बहुत मिलता है आदा गिराम सुबह खिलाएए मरीश को जिनके दर्द है खाने के बाद आदा गिराम आदा गिराम समझ लिए इतना सा होता है आदा गिराम सुबह खिलाई आदा गिराम शाम नाचते और खाने के बाद पानी से बगए चर्बी के दूस से या जूस से जैसे आपके हालात है सबसे फायदा करता है लेकिन याद रखें, अस्ली लेना जरूरी है, इसके बदले में दुकानदार नकली गौन दे रहे हैं, एलवा दे देते हैं, एल्वा नहीं है ये, धाक का गौन भी नहीं है, ये सब दे रहे हैं लोग, तो अस्ली लेना आपकी जिम्मेदारी है, अगर सौ ग्राम भी अस्ली मिल गया, तो आपको फाइदा होना मुम्किन है. अच्छो देखो, यह दर्द ऐसा होता है कि आदमी की कमर में नसें दबी होती है. लेटने के समय वो और दब जाती है. और वो खून सप्लाई वाली रग जिसे साइ्टिक नर्फ कहते हैं वो दब जाती है एक्सर और इससे दर्द किसी के एक पैर में, किसी के दोनों पैरों मे कभी कमर में, कभी घुटनों में, कभी कूलों में, तो एक तो आपके घर में वेस्टन टॉयलेट होना चाहिए, एक कुर्सी वाला शोचा ले, अनिवार ये है, ने तो आपको बहुत आसानी से फाइदा नहीं होगा, अगर वेस्टन टॉयलेट नहो तो, फिर एक जो मैं गौ जाएं आप, वो गौन सिया की जगा लोग एलवा दे देते, या धाक का गौन दे देते, ये अलग गौन है, असली ले, बहुत लोग नकली बेच रहे हैं, सो ग्राम भी आपको असली मिल गया, तो लेकि बहुत पुराना दाद है, असली लेने कोश्च करें, और आदा ग्र ग्राम शाम को खाएं, पंदा सोला रुपे रोज का इलाज है, एक ग्राम इतने में आ जाता है, ये एक दिन की का इलाज है, पांच साथ दिन के बाद फायदा शुरू करता है, थोड़ा सबर करना, और ये सो ग्राम भी अगर असली मिल गया, तो आप अपने खतम होने से प आपका सवाल क्या है, ये बिपी बढ़ता है आपका, आपके उम्र क्या है, मेरी खेसर, जी बिजाक्शन, थीक है, थीक है, थीक है, देखिए बिपी, अब हर शख्स को तकरीबन होने लगा, 24-24 साल पार करता है वो कभी भी BP की चपेट में Shugar की चपेट में Colistol की चपेट में दिल के रोग की चपेट में Diabetes की चपेट में आता ही है आज नहीं तो कल यह तै हो गया कि अब सारे रोग सबको होते वो लोग बच सकते जो पहले से सुरक्षा कर ले बीपी हो शुगर हो पलिस्टॉल हो और ऐसे चोटे मुटे मर्ज है जो हो ही नहीं सकते अगर हम जैतुन का सिरका इस्तिमाल करें जो निरोगी है वो दिन में एक बार कभी इस्तिमाल करने तीन चम्च पानी मिला के जैतुन का सिरका असली वाला लेके नकली मतले न अगली भी बहुत मिला है और जो रोगी है वो दो बार इस्तिमाल करें आपको बहुत कंट्रॉल बहुत फाइदा मुम्किन है तिवारी जी स्वागत है आपका हालो हालो जी नीरज जी कहां से बात कर रहे हैं स्युल्टान पुं स्वाल है यह फिर अमने ते उसाइद सुनमरीम्गर करें चीब करें अठीव और दूसरा सवाल मेरा है, मैं हेर कलर यूज करता हूँ, और सेंपू, तो इस अब करना चाहिए, अब हेर कलर यूज करते हैं? जी, जी, हाँ, हेर कलर यूज करते हैं, आगे क्या कहा आपने? किते साल का बच्चा है? कितने साल का बच्चा है? साथ साल का बच्चा है जो साथ साल का बच्चा है वो जो भी खाता है शौक से चाहे थोड़ा सा ही खाता है उसमें सौर्ट या अद्रक जो भी या उसका जूस अद्रक का मिला दें फिर उसके जायके का बना के करें खाना खाता है तो भी उसमें अद्रक का यूस खूब करा है एक डुसका भी मैं आपको बता देता हूँ अगर आप बना ले तो देखिए इसब गोल की भूसी 100 ग्राम और अदरक का पाउडर होता है उसे सौट कहते हैं 50 ग्राम सौट का पाउडर और 100 ग्राम अलसी इनको इनको पाउडर बना दें और इसमें शहद मिला दें इसके बराबर का यह इतना जायकेदार होता है बच्चे को एक चमच खिलाजे करें रोजाना आप अगर इससे पॉडर नहीं बना पा रहे तो मुझे हैरानी है लेकिन इसको आप जितना यह है इतने ही पानी में डाल दें और तीन घंटे बाद देखें यह एलाश्वती जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार नमस्के बाइसाब अधाब अपने हस्वेंट के बारे में पूछना चाहती है उनकी ना उमद स्वागत है ठीक है उनको ने डिप्रेशन है डिप्रेशन है डिप्रेशन है कि मैं न गिसे थी तो मेरी टांग खराब हो गई तो तब से न इनको डिप्रेशन होगे कि मेरा घर खराब हो गया डिप्रेशन है क्यूंकि इनका एक पैर खराब हो गया है उसको लेके वो डिप्रेशन में रहते हैं अच्छा इनका पत्नी क जी ठीक है आँ दीए डिप्रेशन के वक्त जरूरत होती है एक अच्छे दोस्त की और वो ऐसी बाते करें जो उसको पसंद हो चाहे वो गलती क्यों ना हो एक तो यह यह आप उन्हें रोज ऐसी सपोर्ट दिया करें कि उन्हें होसला मिले चाहे वो बाते गलत हो समाज के अच्छी होनी चाहिए डिप्रेशन में एक तारीफ भी बड़ा काम करती है आप उनकी तारीफ किया करिए आप तो ऐसे होसले वाले हैं और आपकी तरंदर तो यह बात इतनी अच्छी है वो बात इतनी अच्छी है यह तरीका है उस शक्स को होसला देने का यह तो हुई बा दादा भी कर सकते देखिए धनिया तीन सो ग्राम धनिये का दाना यह इसका पौडर बना ले तीन सो ग्राम आवला डेड़ सो ग्राम आवला सुका मिलता उसको डेड़ सो ग्राम और छोटी हर आती है उसको पहले घी में या तेल में भून ले हूँ उसका पौडर बना ले यह भी देज सो ग्राम. इलाशी चालिस पचास ग्राम, छोटी इलाशी जो हरी इलाशी होती है चालिस पचास ग्राम. और गौन मॉरिंगा सफेद इसमें मिलाएं धेर सो ग्राम खुब बारिक पॉडर बनाएं और एक चम्च उनको खिलाएं चाहें तो दूद में मिलाकर भी खिला सकते है पौर्डर भी खिला सकते है या इस सब पौर्डर में इसके बराबर का आप शेहद मिला दे, चम्मस्त से ऐसे मिक्स कर दे तो ये एक अच्छा माजून बन गया, एक चम्मस्त सुबाpersाथ फाली पेट पानी से, और रात को पानी से दिया करें, ये उनका ठीक होना मुम्किन है.